नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। फ्रेंड्स, काफ़ी सारी महिलाओं की एक कॉमन क्वेश्चन है और कॉमन परेशानी भी है, जो कि प्रेग्नेंट महिलाएं हैं, उनके शरीर के कई हिस्सों में दर्द होता है। कभी आपको कमर में दर्द होता है, कभी पेट में होता है, कभी आपको जांघों में, कूल्हों में और न जाने कई सारी कॉम्प्लिकेशन और परेशानियां होती हैं। Normally friends, ninth month of pregnancy में हर महिला को अलग-अलग असुविधाओं को फेस करना पड़ता है और ये उनके लिए काफ़ी ज़्यादा चिंता का विषय होता है जब उसका कारण उन्हें पता नहीं होता। तो आज हम यही जानने वाले हैं कि ऐसा क्यों होता है। नंबर वन, अगर आपको शरीर में कहीं पे भी दर्द हो रहा है, इसका मतलब ये है कि जब आप प्रेग्नेंट हो जाती हैं तो आपको न्यूट्रिशन की ज़रूरत पहले से ज़्यादा होती है और आपकी ऐसी कंडीशन में कैल्शियम की मात्रा कम हो जाती है और आयरन की मात्रा कम हो जाती है, जिसकी वजह से आपको शरीर में कई हिस्सों में दर्द हो सकता है। और इसका दूसरा कारण होता है कि जब आपका गर्भाशय बढ़ता है तो इसका प्रेशर डायरेक्ट आपके बैक बोन पे आता है, जिसे हम स्पाइनल कॉर्ड कहते हैं। तो यहाँ पे कमर के पास दर्द आपको होने लग जाता है। अब फ्रेंड्स, आपको क्या करना चाहिए? अगर आपको पेन हो रहा है, मान लीजिए आपको शरीर में हर हिस्सों में पेन होता है और ये ज़्यादा बढ़ रहा है, तो आपको आपकी डाइट का पूरा ध्यान रखना पड़ेगा। आपको ऐसे खाने खाने हैं, अपने भोजन में शामिल करना है जिसमें प्रोटीन बहुत अच्छे से हो, जो कि आपको डेयरी प्रोडक्ट से मिलता है, दूध, दही, छाछ, मक्खन, इन सब चीज़ों से मिलती है। तो आप प्रोटीन का इंडेक्ट बढ़ाइए अपने खानों में। दूसरी बात कि आपको आयरन की डेफिशिएंसी बढ़ाने के लिए आपको डेली एक अनार का जूस या फिर अनार का सेवन करना है। इसके साथ ही साथ जो हेल्दी फ्रूट्स होते हैं, चुकंदर है, बीट्स है, इनका सेवन बहुत ही अच्छे से करना है ताकि आयरन की कोई कमी ना हो। अगर हेमोग्लोबिन की कमी होगी तो बच्चा भी हेल्दी नहीं होगा और इसकी वजह से कई बार आपको प्रीमैच्योर डिलीवरी का भी सामना करना पड़ता है। सो फ्रेंड्स, जब भी आपको इस तरीके की शिकायत हो, बहुत ज़्यादा थकावट महसूस हो, बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस हो और इसी के साथ साथ आपको दर्द होने लगे शरीर के कई हिस्सों में, तो अपने डाइट पे कंट्रोल करके आप इन सारी चीज़ों को तुरंत ही दूर कर सकती हैं। फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ जब आप प्रेग्नेंट होती हैं आपका शरीर बहुत ज़्यादा थक जाता है, क्योंकि बॉडी को दुगनी तेजी से दो शरीरों के हिसाब से काम करना होता है। तो जब इतना ज़्यादा शरीर एक्टिव होता है तो अंदर के ऑर्गन्स जो है वो भी वेयर टेयर होते हैं, थक जाते हैं। ऐसी कंडीशन में फ्रेंड्स आपके शरीर में पानी की कमी नहीं होने देनी है। पानी अच्छे से पीना है, कम से कम तेरह से चौदह गिलास पानी आपको पर डे पीना ही चाहिए, ताकि जो अशुद्धियां हैं वो भी शरीर की गंदगी बाहर निकल पाए और आपका शरीर हाइड्रेट रहे। कई बार डिहाइड्रेशन की वजह से भी आपको वीकनेस या फिर इस तरीके की परेशानी निकल के आती है।
जो तीसरा कंडीशन होता है फ्रेंड्स, उसमें देखा जाता है कि बहुत सारी जो महिलाएं होती हैं वो एक्टिव कम हो जाती हैं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। एक्टिवनेस कम का मतलब है कि अगर आप घर के काम करते हैं सुचारू तरीके से तो फिर ठीक है, अगर बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है तो योगा वगैरह करना बिल्कुल भी ना भूलें, या फिर थोड़ा वॉकिंग ज़रूर करें थर्टी मिनट्स डेली, ताकि आपके जो मसल्स हैं वो एक्टिव रहें, जॉइंट्स एक्टिव रहें और इनको कोई दिक्कत ना हो। कभी कभार बहुत ज़्यादा आराम करने की वजह से भी दर्द की शिकायत हो जाती है। जब प्रेग्नेंट महिला सोती हैं तो उन्हें कोशिश करना चाहिए कि करवट लेकर सोएं और अपने पोजीशन को चेंज करती रहें, कभी भी फ्लैट नहीं सोएं पीठ के बल, इससे आपके दर्द की शिकायत और भी बढ़ सकती है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि कभी भी आप उठें या बैठें तो जिस तरीके से पोछा लगाती हैं कुछ ऐसा ही पोस्चर आपके शरीर का होना चाहिए जिस तरीके से आप नॉर्मल इंडियन टॉयलेट यूज़ करती हैं। बहुत ज़्यादा झुक करके कोई भी काम ना करें, इससे आपकी दर्द और भी बढ़ सकती है, पीठ की, कमर की। तो ये सारी चीज़ें आप बिल्कुल ध्यान रखेंगी तो आप बिल्कुल सेफली प्रेगनेंसी को एंजॉय कर पाएंगी और बहुत ज़्यादा कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। फिर भी अगर कोई परेशानी असुविधा होती है तो पूजा घर संसार इंस्टाग्राम की आईडी को फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन प्रतिदिन मिलते रहें, और शेयर और लाइक करना वीडियो को बिल्कुल भी ना भूलें। तो इसी होप के साथ मैं फिर से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अपना पूरा ध्यान रखना फ्रेंड्स, टेक केयर, नमस्कार।